यहाँ पे आज बनाए हैं मिनी पोटैटो, छोटी वाली आलू की आलू दम की सब्ज़ी। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये खाने में, जो छोटा आलू होता है। इसके साथ बनाए हैं लच्छा पराठा। तो चलिए इसकी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो इसकी रेसिपी फटाफट शेयर करते हैं। यहाँ पे लिए हम एक के जी आलू, बट एक के जी का पूरा नहीं बनाने वाले हैं। यहाँ पे आधा आलू बनाएंगे, आधा को साइड में रख देंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और हाँ, एक चीज़ का ना ध्यान रखना है, जब भी आलू या छोटी वाली बनाए तो एक बार उसे पहले थोड़ा चेक कर ले। कभी-कभी क्या होता है ना, कोई सी आलू ना मीठी निकल जाती है, फिर सब्जी बनाने के बाद वो सारा बेकार जाता है, तो इससे पहले एक बार चेक कर ले। लेकिन ये आलू बहुत अच्छा है, कोई मीठा नहीं है, नॉर्मल जैसा आलू होता है वैसा है। और इसे बॉईल होने के लिए रख दे रहे हैं। बहुत ही जल्दी ये बॉईल हो जाता है। तीन सीटी लगाना है हाई फ्लेम पे। और इधर कर लेते हैं ग्रेवी की तैयारी साथ के साथ। तो यहाँ पे तीन सीटी आ गया है। अब गैस को कर देते हैं बंद और इधर कर लेते हैं दूसरी साइड ग्रेवी की तैयारी। तो यहाँ पे लिए हैं दो प्याज, दो टमाटर है, कुछ लहसुन की कली है। सारी चीज़ों को रफली चॉप कर लिए हैं। उसके बाद कढ़ाई में डालेंगे तेल, थोड़ा सा जीरा। यहाँ पे डाल रहे हैं सूखी लाल मिर्च, एक तेज पत्ता, ज़्यादा कुछ नहीं है। उसका डाले हैं जो लहसुन हम यहाँ पे अच्छी मात्रा में रखे थे छीलकर, चौदह से पंद्रह कली वो डाले हैं। उसके बाद प्याज डाल के अच्छे से भून लिए हैं। प्याज जैसे ही थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए उसके बाद डाल देंगे टमाटर। टमाटर को भी डाल के अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे टमाटर थोड़ा सा गलना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे डाल रहे हैं दो चम्मच भरकर खसखस। इससे क्या होता है ना, ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है, बहुत रिच बनता है। अगर खसखस नहीं है तो थोड़ा सा यहाँ पे काजू छः सात डाल सकते हैं और छोटा सा अदरक का टुकड़ा डाल के पानी डाल दिए। पानी डाल के ढक के इसे पाँच मिनट तक अच्छे से पकाना है ताकि टमाटर प्याज जो भी है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, खसखस भी है वो भी अच्छे से इसमें सॉफ्ट सा हो जाए। और यहाँ पे आलू की जो है विसिल अब खोल दे रहे हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा गल जाएगा। और बहुत अच्छे से आलू पक गया तो सारे आलू को निकाल कर अब इसे जो इसका छिलका है वो हटाकर यहाँ पे थोड़ा सा आलू को मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। मैरिनेट का मतलब इसमें कुछ भी नहीं ज़्यादा डालना है, थोड़ा सा नमक, रेड चिली पाउडर बस, और कुछ भी नहीं डालना, और हल्दी पाउडर, ये सारी चीज़ें डाल के अच्छे से टॉस कर लेना है और इसे रख देना है साइड में। और यहाँ पे ग्रेवी देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक गया है। थोड़ा सा पानी रहने देना है, नहीं तो फिर ना वो पीसने में मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाएगा। लेकिन उसे ठंडा होने के लिए साइड में भी रख दें क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है। सेम उसी कढ़ाई में फिर से डाल दिए हैं तेल और उसके बाद जो आलू है उसे डाल के यहाँ पे पाँच मिनट तक अच्छे से रोस्ट किए हैं। थोड़ा सा वीडियो में फास्ट कर दी हूँ। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट लगा है आलू, बहुत अच्छे से एकदम रोस्ट हो गया है, फ्राई सा हो गया है। और आलू को यहाँ पे कोई हमें कटवट नहीं किया क्योंकि आलू ना बहुत ही ज़्यादा छोटा है। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा आलू में प्रिक कर सकते हैं टूथपिक से या फिर जो भी फॉर्क वगैरह से। और इधर ग्रेवी भी बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसका एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लेते हैं। लेकिन हाँ, ठंडा होने के बाद ही पीसना है, नहीं तो कभी-कभी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, उड़ने का डर रहता है, तो ठंडा करके ही पीसना है।
उसके बाद यहाँ पे दूसरी कढ़ाई रखे हैं, उसमें डाले हैं तेल, थोड़ा सा जीरा और जो ग्रेवी हम बना के रखे थे वो डाल के अच्छे से मिला लेना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे दो तीन मिनट ग्रेवी को भूनना है क्योंकि ग्रेवी तो ऑलरेडी पका हुआ है। उसके बाद यहाँ पे बेसिक मसाले डाले हैं, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डाले हैं धनिया पाउडर और उसे अच्छे से मिला लिए हैं, थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाले हैं। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद यहाँ पे एक दो मिनट भूने, उसके बाद डाल दिए नमक। नमक डाल के थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से चला लिए हैं। तो यहाँ पे ग्रेवी अच्छे से भून गया है, उसके बाद इसे ढक दिए हैं, थोड़ा सा उबाल आने दिए। उबाल यहाँ पे आ गया, उसके बाद डाल देंगे जो ये आलू रखे हैं हम फ्राई करके। लेकिन यहाँ पे नमक का थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि आलू में भी नमक डाले थे और ग्रेवी में भी नमक डाल रहे हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से डालना होगा। उसके बाद लास्ट में डाल दिए हरा धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला डाल के एक दो मिनट तक और अच्छे से पकाएंगे। उसके बाद लास्ट में यहाँ पे डाल दिए आमचूर पाउडर। सब्जी बनके तैयार हो गया। बहुत ही सिंपल है, कम मसालों से बना है ना, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। चलते हैं आगे की तैयारी कर लेते हैं जो हम पराठा बनाएंगे। यहाँ पे लिए हम गेहूं का आटा, उसके बाद इसमें डाले हैं एक कटोरी भरकर घी, थोड़ा सा डाल रहे हैं अजवाइन, थोड़ा सा नमक। इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिला लेंगे। ये जो पराठा बनता है ना, रियली में बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर गरम गरम आप खाएं ना तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अच्छा सा एक सॉफ्ट सा डो लगा लेना है। डो लगा के हमें इसे दस मिनट के लिए छोड़ देना है। यहाँ पे दस मिनट हो गया है। फिर इसे अच्छे से एक बार मिला लेंगे थोड़ा सा। उसके बाद पराठे की साइज़ की लोई तोड़ लेंगे, जितना बड़ा छोटा हमें रखना है। तो यहाँ पे टोटल लोई हम तोड़ लिए हैं, आठ लोई हुआ है। और उसके बाद इस तरीके से अब बेलना है। उससे पहले एक तैयारी कर लेना है, यहाँ पे घोल हमें बनाना है। तो यहाँ पे सेम वही आटा लिए हैं, दो से तीन चम्मच। उसके बाद यहाँ पे डालेंगे, जितना आटा लिए उतना ही घी डालना है। तीन चम्मच आटा लेंगे तो तीन चम्मच घी डालेंगे, दो चम्मच आटा तो दो चम्मच घी। इसको अच्छे से मिला लेना है। ये जो है लच्छे पराठे की सबसे बेस मतलब जान होता है, तो ये करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे एक अच्छा सा घोल बन गया है। अब उसके बाद यहाँ पे पराठा फटाफट बेल लेते हैं। हल्का सा लगाना है आटा, थोड़ा सा छिड़क लेना है। इससे क्या होगा ना, पराठा चिपकेगा नहीं। ज़्यादा आटा नहीं लगाना है रोटी की तरह। यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा पतला करना है ना मोटा रखना है। यहाँ पे इस तरीके से बेल लिए हैं। इसके ऊपर ये फैला देंगे जो आटा और घी का हम बना के रखे हैं घोल। बहुत अच्छे से फैलाने के बाद कुछ भी अगर आपके पास चाकू है तो चाकू, नहीं तो ये कटर है इस तरीके का, तो कटर एकदम पतला पतला सा कट कर देना है और उसके बाद इस तरीके से रोल करते करते आना है और फिर बस इसे राउंड कर देना है और लास्ट में जो है उसे अंदर से की ओर फोल्ड कर देना है। और यहाँ पे कुछ नहीं बेलना है, यहाँ पे बस हाथ से ही पतला कर लेना है इस तरीके से। ये पराठा ना इतना स्वादिष्ट लगता है खाने में, मत पूछिए, एकदम लेयर लेयर सारा खुल जाता है। और इस तरीके से करके यहाँ पे सेक लेना है सारे पराठे को। तो एक मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे, देख सकते हैं कितना अच्छे से ये सेक गया है। और इसे घी में अच्छे से मीडियम फ्लेम पे कर कर सेकना है।
बहुत ही टेस्टी लगता है ये पराठा यहाँ पे खाने में। यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा ना अदरक और लहसुन का भी घिसकर आटे के जो आटे और घी का हम घोल बनाए हैं उस पर स्प्रेड कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से करके मैं दूसरा भी एक बेल कर दिखा रही हूँ, थोड़ा जूम करके वीडियो को। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से रफली जो है बेल लिए हैं और उसके ऊपर ये फैला दिए हैं और इस तरीके से एकदम पतला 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 सा कट कर देना है। फिर सारे को रोल करके इस तरीके से बना लेना है। इस तरीके से करके सारे पराठे को बना लिए हैं और इसके साथ आलू वाली जो सब्जी है वो भी बहुत मस्त बनकर तैयार हो गया है। तो कैसी लग रही है रेसिपी आप लोग बताइएगा, अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसे आप लंच में या डिनर में कभी भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा, खा कर ना एकदम रेस्टोरेंट जैसी फील होगी। तो यहाँ पे बस गरम गरम फटाफट बन गया है, सभी की कर देते हैं प्लेटिंग। सिंपल है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे। ये आलू की जो सब्जी है देख सकते हैं कितना अच्छा सा एकदम ना पतला ना गाढ़ा है। यहाँ पे यहाँ पे आप चाहें ना तो थोड़ा सा आलू को मतलब कुछ आलू को ना हल्का सा मैश भी कर सकते हैं, लेकिन ना यहाँ पे ऑलरेडी आलू अपने आप मैश हो गया था। और उसके साथ सिंपल सी सलाद है और देख सकते हैं यहाँ पे कितना लेयर लेयर सा खुलने लगा है ये पराठा। तो बस ये थी आज की रेसिपी, फिर मिलेंगे, बाय बाय।